हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Unique Love Tips चैनल पर। और अगर आप पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को और बेल आइकन को भी ऑल पे कर दो। और अगर आपको मेरे साथ पर्सनली कॉल पे बात करनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, वहाँ पे आपको सारे कॉलिंग से रिलेटेड डिटेल्स मिल जाएंगे। और ये एक पेड कॉल होगा और कॉलिंग के चार्जेस भी मैं वहाँ पे बता दूँगी। और इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे के रखा है।
दोस्तों, आज मैं जिस टॉपिक को लेकर डिस्कस करने वाली हूँ वो है, अगर कोई आपसे सच्चा प्यार करेगा तो वो ये सारी काम कभी नहीं करेगा। तो कौन से कौन से वो काम हैं उन्हीं को लेके आज हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और समझ लेते हैं सारे पॉइंट्स को। दोस्तों, जब हम किसी के साथ नए नए रिलेशनशिप में आते हैं तो हम सातवीं आसमान में होते हैं और उड़ते हैं। हम हमको सब कुछ अच्छा लगता है। हम ये सोचते हैं कि अरे ये इंसान मेरा है, मेरी गर्लफ्रेंड है, मेरा बॉयफ्रेंड है, मुझसे प्यार करता है, सब कुछ सॉर्टेड है लाइफ में, और क्या चाहिए ज़िंदगी में, है ना। और कुछ महीनों बाद, कुछ सालों बाद जब हमें वो इंसान धोखा देता है तब हमको ये समझ में आता है कि हम कितने गलत थे, है ना। और ये सबके साथ होता है क्योंकि जब इनिशियली हम किसी के साथ नए नए रिलेशन में आते हैं तो हमको उतना एक्सपीरियंस नहीं होता ज़िंदगी का, तो हमको सब कुछ बहुत अच्छा लगता है, बहुत बढ़िया लगता है, हमको लगता है कि हाँ यही लाइफ है, हमें मज़ा आता है उस इंसान के साथ टाइम बिताने में, उसके साथ घूमने फिरने में, मस्ती करने में, है ना। लेकिन जब हमको धोखा मिलता है ना उसी इंसान से, तब हमारी जो आँख है वो खुल जाती है एक्चुअली। तो कौन से वो सारे साइंस हैं जिनसे आप एक इंसान को जज कर सकते हो कि वो इंसान सच्चा प्यार करता भी है या नहीं, उसको लेके आज डिस्कस करते हैं। सबसे पहला जो साइन है जो कोई भी सच्चा प्यार करने वाला कभी नहीं करने वाला है आपके साथ, वो है जो हमेशा ये कहता है या ये कहती है कि मुझे फिज़िकल होना है, फिज़िकल रिलेशनशिप करने में उसको ज़्यादा दिलचस्पी है, उसको आपसे उतना मतलब नहीं है, उसको खाली एक ही चीज़ की पड़ी है, एक ही चीज़ उसको चाहिए आपसे, वो है फिज़िकल रिलेशनशिप। तो अगर आपका पार्टनर ऐसा है जो हमेशा फिज़िकल रिलेशन को लेके बात करता है या फिर फिज़िकल होने के लिए बोलता है आपको कि नहीं मुझे करना है, तो ऐसा अगर आपका बॉयफ्रेंड है, और ज़्यादातर लड़कों में ये चीज़ देखी जाती है, लड़कियां भी हैं लेकिन लड़के ज़्यादा ऐसे होते हैं, तो अगर आपके पार्टनर में ये सारे चीज़ें आपको दिखती है तो आपको थोड़ा अलर्ट रहने की ज़रूरत है, क्योंकि कोई भी सच्चा प्यार करने वाला सिर्फ एक पर्टिकुलर चीज़ आपसे नहीं मांगेगा या नहीं मांगेगी।
उसको आपकी सारी चीज़ों की कदर होगी। एज अ ह्यूमन बीइंग आप कैसे हो, एज अ ह्यूमन बीइंग आपकी मेंटालिटी कैसा है, ये सारी चीज़ें उसके लिए मैटर करता है, है ना। दूसरा जो चीज़ है या फिर दूसरी जो साइन है जिनसे आप पता कर सकते हो कि आपका जो पार्टनर है वो सच्चा प्यार करता भी है या टाइम पास, वो है कि वो कभी भी आपके बुरे वक्त में आपके साथ नहीं खड़े होंगे। ऐसे बहुत बड़ी-बड़ी बातें तो वो लोग करेंगे कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, हमेशा हूँ, फ़ोन पे हो या फिर मिल के हो, बड़े-बड़े वादे करेंगे कि I am always there for you, लेकिन जब सिचुएशन आता है तो उन सबका जो I am always there for you जो डायलॉग है वो खाली हो जाता है, क्योंकि कोई नहीं रहता उस टाइम, आप अकेले रहते हो। वो इंसान खाली बोलता है कि मैं साथ हूँ, लेकिन साथ नहीं होता है। तो इनसे भी आप पता कर सकते हो कि कोई आपसे कितना सच्चा प्यार करता है, क्योंकि जो सच्चा प्यार करता है ना वो आपको कभी छोड़ के नहीं जाता है, चाहे आपकी कितनी भी वर्स्ट कंडीशन हो, चाहे आप कैसे भी सिचुएशन में हो, वो कभी आपका साथ नहीं छोड़ेगा। वो हमेशा आपके लिए रहेगा, आपके लिए स्टैंड लेगा। इससे आप पता कर सकते हो कि कितना सच्चा प्यार वो इंसान आपसे कर रहा है या फिर कर रही है। थर्ड जो पॉइंट है जिससे आप समझ सकते हो अच्छे से कि कोई आपसे कितना प्यार करता है दिल से, वो है वो जो इंसान है वो हमेशा आपकी कदर करेगा, आपको रिस्पेक्ट करेगा, आपकी हर बातों को समझेगा और कभी भी आपके साथ झगड़ा नहीं करेगा। आर्ग्यूमेंट्स जो सभी के साथ होता है, सभी रिलेशन में होता है, आर्ग्यूमेंट्स तू तू मैं मैं हर रिलेशन में होता है, लेकिन अगर कोई आपको समझ ही नहीं रहा है, अगर कोई आपको वैल्यू ही नहीं दे रहा है, अगर कोई आपकी बातों को सुनने के लिए भी राज़ी नहीं है, तो ऐसे रिलेशनशिप से आपको समझ जाना चाहिए कि वहाँ पे आपकी कितनी जगह है उस इंसान के पास, उस इंसान के दिल में। तो ये जो सारे साइंस है ना, इनसे आप पता कर सकते हो कि कोई आपको कितना प्यार करता है या फिर कितना आपके लिए उसके मन में रिस्पेक्ट है, कितना आपके लिए उसके मन में प्यार है। और भी एक चीज़ से आप बहुत अच्छे से किसी इंसान को जज कर सकते हो, वो है अगर आप किसी के साथ रिलेशनशिप में होते हुए भी आपको अकेलापन फील होता है, अगर आपको लगता है कि नहीं मैं कहीं ना कहीं अकेला हूँ या फिर I feel low, I feel lonely, तो वहाँ पे आपको सोचने की ज़रूरत है मेरे दोस्त, क्योंकि अगर हम किसी से सच में प्यार करते हैं और अगर हमसे भी वो इंसान सच में प्यार करते हैं ना, तो कभी भी ये फीलिंग्स आपको नहीं होगी कि आप अकेले हो। हमेशा आपको लगेगा कि कोई मेरे साथ है।
है ना। क्योंकि उसकी जो हरकतें होगी उस इंसान की, वो इतना पॉजिटिव होगा कि वो आपको हमेशा ये चीज़ फील कराता रहेगा कि मैं हूँ तुम्हारे लिए, तुम टेंशन मत लो। लेकिन जो नेगेटिव लोग हैं, जो आपके साथ सिर्फ इसलिए जुड़े हैं क्योंकि आपसे उनको कुछ चाहिए, चाहे वो पैसा हो, चाहे वो सेक्स हो, चाहे कुछ भी हो, तो वो एक टाइम के बाद आपको प्रायोरिटी देना बंद कर देंगे, आपको लेके आ, सोचना बंद कर देंगे, आपको रिस्पेक्ट करना बंद कर देंगे। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, इनसे आपको सीखने की ज़रूरत है कि आपके पार्टनर के अंदर ये सारी चीज़ें आपको दिखती है या नहीं दिखती है। अगर नहीं दिखती है तो फिर बहुत ही बढ़िया है, है ना। ऐसे रिलेशनशिप बहुत बढ़िया चलते हैं, आगे जाके बहुत लॉन्ग रन के लिए आप सोच सकते हो। लेकिन अगर अनफॉर्चुनेटली अगर ये सारी क्वालिटीज़ बोलो, ये सारे जो साइंस बोलो, अगर आपको पार्टनर के अंदर दिखता है तो फिर आपको सोचने की ज़रूरत है, आपको समझने की ज़रूरत है।